नमस्ते स्टूडेंट्स, आज मैंने यूट्यूब पे दो तीन वीडियो देखे और उनमें यूट्यूबर आप लोगों को गाइड कर रहे थे और बच्चों ने डिमांड कर रखी थी कि हमें ये बताओ कि हमें राजस्थान में जो भी भर्तियां होंगी, जैसे Reet है, सेकंड ग्रेड है, फर्स्ट ग्रेड है, इनके लिए हमें बोर्ड, राजस्थान बोर्ड की बुक पढ़नी चाहिए या NCERT की। तो दो तीन यूट्यूबर के मैंने वीडियो देखे और उसमें आप लोगों को मिसगाइड किया जा रहा था, बहुत ही गलत बातें बताई जा रही थी। क्या बताई जा रही थी वो तो बाद में बात करेंगे अपन, पहले तो मैं आपको स्पष्ट कर दूं कि आपको कैसे इन किताबों का चुनाव करना है, कौन सी आपको पढ़नी है। देखो, पिछले साल राजस्थान बोर्ड की किताबें बंद हो गई थी और राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड अजमेर जो है उसने NCERT की बुक लागू कर दी थी और वो क्या किया था कि लेट हो गए थे ये लागू करने में, सही से लागू हुई भी नहीं थी। इस वजह से राजस्थान बोर्ड ने यानी कि अजमेर बोर्ड ने Reet में ये छूट दे दी थी कि हालांकि NCERT की बुक हमने लागू कर दी, लेकिन आपसे प्रश्न जो पूछे जाएंगे वो पिछले सत्र की जो राजस्थान बोर्ड की बुक है उनमें से प्रश्न पूछे जाएंगे। आपने ध्यान दिया होगा कि आपका जो सिलेबस जारी किया था बोर्ड ने, उसके नीचे नीचे नोट डाल के ये लिख दिया था कि उन्नीस बीस के सत्र की जो बुक है उनसे प्रश्न पूछे जाएंगे। सिलेबस अब आपको ये छूट दे दी थी एक सत्र के लिए, और उसके बाद में न तो फर्स्ट ग्रेड की एग्जाम हुई है, न ही सेकंड ग्रेड की कोई एग्जाम हुई है, और अब Reet की जो एग्जाम होगी बाईस में, अब बोर्ड नहीं चाहेगा। राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड अगर Reet की एग्जाम करवाता है तो वो किसी भी हालत में आपको पुरानी बुक के बारे में ये नहीं कहेगा कि आपकी पुराने सिलेबस से प्रश्न पूछे जाएंगे। बोर्ड कभी भी ये नहीं चाहेगा कि जिसने अपना सिलेबस जो लागू कर रखा है उसके अलावा आपको ये कह दे कि उन बुक्स को पढ़ो, वहाँ से हम प्रश्न पूछेंगे। अब की बार साफ-साफ NCERT की बुक के बारे में लिखेंगे, क्योंकि इस सत्र में जो बुक चल रही है उनको बोर्ड प्राथमिकता देगा। तो सीधी सी बात तो ये हो गई कि अब जो भी भर्तियां होंगी उसमें, यानी कि Reet की, Reet की भर्ती जो होगी, एग्जाम होगी, उसमें सीधे सीधे प्रश्न आपके NCERT में से पूछे जाएंगे। अब बात दूसरी एग्जाम की और Reet की साथ ही, क्या बोर्ड की किताबों से ही प्रश्न पूछे जाते हैं? क्या सिर्फ बोर्ड की बुक से ही प्रश्न पूछे जाते हैं? नहीं।
नहीं पूछे जाते हैं। कोई भी बुक उठा लो, राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की जो बुक है वो प्रमाणिक बुक है और भर्ती बोर्ड के पास प्रमाणिक बुक की कोई कमी नहीं है। जैसे राजस्थान ग्रंथ अकादमी है, राजस्थान में चौदह ग्रंथ अकादमियां हैं, हिंदी ग्रंथ अकादमी है, उर्दू ग्रंथ अकादमी है, साहित्य अकादमी है, बहुत सारी अकादमियां हैं और सरकारों की वेबसाइट है। वहाँ से प्रमाणिक बुक उठाते हैं, प्रमाणिक तथ्य उठाते हैं और वहाँ से प्रश्न दे देते हैं। तो कोई भी भर्ती बोर्ड हो उसके पास प्रमाणिक बुक की कोई कमी नहीं है, कहीं से भी प्रश्न उठा के दे देगा। अब बात रही ये कि तो फिर क्या पढ़ें। अब बात ये है कि आप कोई भी बुक उठा के देख लो, चाहे राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की किताब उठा के देखोगे तो किसी भी परीक्षा की तुलना में ये देखोगे कि इसमें प्रश्न पूछे कि नहीं पूछे, तो सौ प्रतिशत आपको वहां से प्रश्न उठाए हुए मिलेंगे। कोई भी गाइड उठा लो, वहां से भी आपको प्रश्न मिलेंगे कि ये प्रश्न आया है, ये प्रश्न आया है, ये प्रश्न आया है। तो फिर सारी किताबें तो नहीं पढ़ी जाएंगी, एक ही बुक से, यानी कि राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड भी अपनी बुक से सारे के सारे क्वेश्चन तो अपनी बुक से भी नहीं उठाता है। हिंदी ग्रंथ अकादमी से उठाएगा, कहीं कोई वेबसाइट से उठाएगा, कोई करंट का उठाएगा, तो पूरे के पूरे प्रश्न तो माध्यमिक शिक्षा बोर्ड भी Reet में नहीं पूछता है अपनी ही बुक से। तो फिर सारी बुक से आते हैं, गाइड से भी आते हैं, माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की बुक से भी आते हैं, तो क्या पढ़ें फिर? तो सीधी सी बात मेरी नोट करके रखो कि राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने जो सिलेबस में NCERT की बुक लागू की है वो भी पढ़ो Reet के लिए, और चाहे सेकंड ग्रेड हो चाहे फर्स्ट ग्रेड हो, NCERT पढ़ो, राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की पुरानी किताबें मत पढ़ो। NCERT पढ़नी है और कोई भी गाइड, अच्छी सी एक गाइड उठाओ और वो उस गाइड को आप बार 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 पढ़ो, उनमें से भी प्रश्न पड़ जाएंगे। और बीस पच्चीस क्वेश्चन होते हैं सौ में से, जो ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो जिनके आंसर हमें नहीं पता होता है, यानी कि शत प्रतिशत प्रश्नों के आंसर सभी को नहीं आते हैं, किसी को भी नहीं आते हैं शत प्रतिशत तो ठीक है। तो बोर्ड इतने जटिल क्वेश्चन उठा के देता है कि उनके आंसर सारे के सारे आंसर कोई कर ही नहीं सकता। तो आपको तो सिर्फ सिलेक्शन तक के क्वेश्चन तैयार करने हैं, आपको तो शत प्रतिशत तो करने ही नहीं है, होंगे भी नहीं, करोगे तो भी होंगे भी नहीं। तो आपको सिलेक्शन तक के लिए तैयारी करनी है तो आप राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड अजमेर ने जो NCERT की बुक लागू की है वो पढ़ो और कोई भी एक गाइड लो और उसको बार-बार पढ़ो, उसी में आपका सिलेक्शन का कोर्स हो जाएगा, सिलेक्शन जितना कोर्स आपका हो जाएगा। ठीक है, अब बात ये रही, अब हम बात करते हैं यूट्यूबर की। यूट्यूबर जो हैं वो आपको इतना मिसगाइड कर रहे हैं कि जिन्होंने राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की पुराना जो सिलेबस है वो यूट्यूब पर पढ़ा दिया, अब उनके नब्बे नब्बे घंटे के क्या हो गए, वीडियो पड़े हैं यूट्यूब पे। अब उनके सामने सबसे बड़ी समस्या ये होगी कि ये तो निरर्थक हो गए, यानी कि अब इनको कोई नहीं देखेगा और नब्बे घंटे की आपकी मेहनत खराब हो गई। अब उनको आपका भला और बुरा नहीं देखना है, वो अपना भला बुरा देखेंगे। वो तो ये देखेंगे कि चाहे भले ही विद्यार्थी का कितना ही नुकसान होता हो, कितना ही टाइम खराब होता हो, चाहे उसका सिलेक्शन हो या न हो, उसे कोई मतलब नहीं है, उसको तो अपनी चीज़ बेचने से मतलब है। वो अपना सामान बेचेगा आपके सामने और आपको आपकी आंखों पर पट्टी बांधेगा कि दोनों पढ़ो। ये कभी संभव हुआ है क्या? अब सोच के देखो कि राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड अजमेर की छठी से लेकर बारहवीं तक की किताबें आप पढ़ोगे या दसवीं तक की पढ़ोगे और NCERT भी साथ में पढ़ोगे तो फिर बाकी किताबें कब पढ़ोगे? सारा का सारा कवर तो नहीं होगा। और ये तो तीस किताब होगी और तीस किताब पढ़ने के बाद में आपने सिलेबस कितना पूरा कर लिया? Reet में तो साठ नंबर का, और वो भी पूरा नहीं होता है क्योंकि सिर्फ माध्यमिक शिक्षा बोर्ड और NCERT में से ही प्रश्न नहीं आते हैं सारे के सारे। तो कितनी मूर्खतापूर्वक आपको सलाह दी गई है। क्यों? क्योंकि आप लोगों को वो ग्राहक मानते हैं। पहले उन्होंने राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड अजमेर की किताब पढ़ा दी, अब उनको कोई नहीं देखेगा तो उनकी तो मेहनत खराब हो गई ना, उनको तो पैसा कमाना है आपसे। तो आपके सामने वो यही कहेंगे, आपको बार-बार यही कहेंगे कि राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की बुक को पढ़ो, उनको इग्नोर मत करो, पढ़ो उनको। ये बहुत गलत बात है। मतलब ये कितने शातिर दिमाग के लोग हैं, आपको उलझाए रखेंगे। पहले तो राजस्थान बोर्ड की बुक में उलझा के रखा, अब NCERT की पढ़ाने शुरू कर देंगे। क्यों? क्योंकि बुक का ये कोर्स नहीं बेच सकते।
और जो संपूर्ण कोर्स होगा वो अलग से आपको पैसे में भेज देंगे। यूट्यूब पे आपको बिजी रखेंगे, यूट्यूब पे क्या पढ़ाएंगे, किताबें पढ़ाएंगे और अलग से कोर्स के पैसे लेंगे। तो कोई भी यूट्यूबर जो है वो ए से लेकर जेड तक आपका कोई भी भर्ती का कोर्स पूरा नहीं करवाएगा। दो चार टॉपिक पढ़ा देंगे और वो टॉपिक पढ़ाएंगे जिनसे प्रश्न नहीं आते हैं, उनमें आपको उलझाए रखेंगे, बार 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 आपको कहेंगे बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, छपाई पड़ा है यहाँ से प्रश्न तो सौ परसेंट यहाँ से प्रश्न आएगा, लेकिन इनको पता है कहाँ से प्रश्न आते हैं, वो चीज़ें आपको पढ़ाएंगे ही नहीं। और पढ़ाएंगे भी कहाँ से, क्योंकि ये खुद मेहनत नहीं करते हैं, इनको खुद को ही पता नहीं होता है कि कहाँ से प्रश्न उठाते हैं। नॉलेज है इनको, बेसिक नॉलेज है चीज़ों की, और वो बेसिक नॉलेज सरसरी दृष्टि से एक टॉपिक पढ़ के आ जाते हैं और उसको पढ़ाना शुरू कर देते हैं, बकना शुरू कर देते हैं। पढ़ाना नहीं मानूंगी मैं तो, बकना बोलूँगी, क्योंकि बकते ही रहते हैं। अब कोई भी एम ए बी एड लड़का है और जिसने छः महीने भी अगर घर पे तैयारी कर ली तो उसको भी खड़ा कर दोगे आप बोर्ड के सामने तो वो आठ घंटे तक लगातार एक टॉपिक पे बोल सकता है। लेकिन मेरी शर्त है कि वो आठ घंटे बोल के जाएगा और उसमें से एक पर्सन भी नहीं आएगा, क्योंकि इनको अंदाज़ा ही नहीं है कि कहाँ से पर्सन बोर्ड उठाता है। तो अपना टाइम ख़राब मत करो और इन पे भरोसा मत करो। किसी भी यूट्यूबर को आप पर दया नहीं आएगी, किसी को भी रहम नहीं है आपके लिए, किसी के भी दिल में रहम नहीं है आपके लिए। ये व्यापारी हैं और बाज़ार में अपनी वस्तु बेचने के लिए निकले हुए हैं, ये बेचेंगे, ग्राहक ढूंढ रहे हैं, आपको मिसगाइड करेंगे और आपका टाइम ख़राब हो रहा है, सिलेक्शन नहीं हो रहा है, बहुत मेहनत कर रहे हो, इससे इनको कोई मतलब नहीं है, इनको अपनी वस्तु बेचने से मतलब है। और सही मायने में आप याद रखना, जो ही आपका एग्जाम नज़दीक आता है तो ये गायब हो जाएंगे अचानक से। क्यों? क्योंकि आप फिर इनके कोर्स खरीदोगे। तो इनकी बातों में मत आओ और अपनी सेल्फ स्टडी को महत्व दो, खुद तैयारी करो और राजस्थान बोर्ड की बुक जो है वो पढ़ो और कोई भी एक गाइड उठा लो और पढ़ना शुरू कर दो। इन यूट्यूबर पर भरोसा मत करो, क्योंकि मेरे को तो आज सुन के ही इतना झटका सा लगा कि कोई एक यूट्यूबर है जो ये कह रहा है, बहुत बड़ा यूट्यूबर है वो, और बच्चे बड़ी हसरत भरी नज़रों से उसकी तरफ देखते रहते हैं, बड़ी विनती करते रहते हैं, भगवान मानते हैं, और उनको वो यूट्यूबर क्या सलाह दे रहा है कि राजस्थान की पुराने वाली और अब NCERT वाली दोनों बुक पढ़ो। कितनी भयंकर गलत सलाह दी है उसने।
और बच्चे जो हैं वो पागल उसके पीछे पीछे कर लेंगे, उसका अनुसरण भी करेंगे और फिर उलझ के रह जाएंगे। तो मेरी आप लोगों से हाथ जोड़ के विनती है कि इन व्यापारियों से दूर रहो। ये व्यापारी हैं, व्यापारी का एक ही मकसद होता है मुनाफा कमाना, अपना लाभ देखना। वो किसी भी अपने रिश्तेदार को ही नहीं बख्शता है व्यापारी। तो आप लोग तो बहुत दूर के हो, आपकी तो शक्ल भी नहीं देखी इन्होंने, आपसे कोई रिश्ता ही नहीं है इनका, तो आपको कैसे बख्शेंगे ये लोग। तो बस मुझे तो यही कहना था कि यूट्यूब पे जो लोग आपको मिसगाइड कर रहे हैं उनसे बच के रहो, अगर आप अपना हित चाहते हो तो, और इनकी प्यारी प्यारी बातों में मत आओ। आप लोग कह देते हो, बार बार रिक्वेस्ट कर देते हो, आ जाते हैं, आपको सलाह देने के लिए भी आ जाते हैं, बताने के लिए आ जाते हैं, लेकिन कभी अपने हित के बारे में या बेरोज़गारों के हित में आवाज़ उठाने के लिए भी इनको कह के देखो कैसे कन्नी काट के जाएंगे ये लोग। तो चाहे भले ही मैं नाम नहीं लूँगी, कितने ही बड़े बड़े यूट्यूबर हो, सबके सब आपको ग्राहक मानते हैं और वो आपके सामने अपनी वस्तु बेचने के लिए ही आएंगे। उनका पुराना कोर्स मत पढ़ो और अपनी पढ़ाई खुद ही करो, और थोड़ी बहुत मैं मदद के लिए किसी भी यूट्यूबर की वीडियो देख सकते हैं, ऐसी बात नहीं है। जहां आपको कठिन लगे टॉपिक उसमें सहायता लो। ए से लेकर जेड तक इनके भरोसे मत रहो आप लोग, क्योंकि आपको संपूर्ण कोर्स कोई नहीं करवाएगा। तो बस मैं मुझे तो यही कहना था, और आपकी मर्जी, आप क्या सोचते हो, क्या मानते हो, आपको मेरी बात सही लगी या गलत लगी वो आपकी समझ है। मुझे तो बुरा लगा, आज मैंने दो तीन वीडियो देखे थे यूट्यूब पे और मुझे बुरा लगा, इसलिए मैंने ये वीडियो बनाया है। आगे आपकी मर्जी। तो आपने अपना अमूल्य समय दिया, मुझे सुना, इसके लिए धन्यवाद। Thank you.